अब उसके साथ इतना ही नहीं उन्हें ये भी एनाउंस किया कि 200 यूनिट बिजली फिरी देंगें कि इस घर को इस फैसले का लाब नहीं पहुचेगा चाया आपके घर में मीटर हो तो भी मीटर नहीं हो तो भी लेकिन इससे भी बड़ी बात जो पिछले दिन उन्हें ने कहा था कि बकाए बिजली बिल माप करेंगा सभाविक है जो गरीब है उनको पता भी नहीं कि उनको 40,000 बिजली के बकाए हैं उनका कनेक्शन कटा हुआ है उनको ये भी नहीं मालूम कि हम जो बिजली जला रहे हैं ये कानूनी है या गैर कानूनी है कुछ पता नहीं और विभाग का डंडा जलता है तो कभी कभी गरीबों पर एफ हाई आर भी हो जाता है हमारे नेता ने कहा था कि दो लाग तक करजा माप करेंगे हमने निर्नल ले लिया है कोरोना से पहले जब विसम परिस्थिती था उस समय भी हमने मूने ही मोडा किसानों से और तब पचास हजार तक के स्टेंडिंग लॉन माप किये थे और अब दो लाग तक के स्टेंडिंग लॉन और एन पिए उसका भी मापी का मान्य मुक्मंत्र जी के निर्देश पर निर्नल हमने ले लिया है काजी कबायत चालू है और धनबाद जीला के सभी आवाम को यहां पर इस कार्शक्रम को सफल बनाने में पिछले एक सब्ता से लगे हुए सभी पदादिकारियों को पुलिस विभाग के जीला परसासन के और सभी सातियों को सरकार की और से हमारी और से हार्दिक जोहार नंदन वंदन अभिनंदन सीम साहब को सुनना है रोज की सुवा जब आप अख़वार को देखें माँ कीजेगा एलेक्ट्रोनिक प्रेंट सोसल मेडिया के सभी साथीगन रोज सुवा आपका भी हार्दिक अभिनंदन है जब आख़वार को देखें या फिर चमपईदा को किसी जीले या फिर प्रोजेक्ट भावन में मिटिंग करते समय देखें तो इस राज की तीन कडोर चालिस लाग जनता को इंतजार होता है कि हेमन सोरेंजी ने महागटबंदन ने यहां की जनता ने जो जिम्मेदारी चमपईदा को दिया है वो यहां के जनता के लिए क्या करने वाले हैं कभी कभी हमें भी नहीं मालूम होता यह अपने दिल से बड़ी लकीर खिसते हुए नजर आते हैं मैं अपने विवाग की बात बाद में करूँगा अब भी जो पचीश साल से उपर सभी बैनों को बेटी को इन्होंने प्रोचान देने का एलान किया है और जिसके लिए कवायद है विवाग में जीला अस्तर पर सुरू हो गई है चालिस लाक नए लाभुकों के जीवन में उजाला लेकर आएगी याद किजिए चार साल पहले बिद्वा बेहन जो किस्मत की मारी होती थी जब पैंसन के लिए आप जाते थे हमारे जीला ध्यक जाते थे हमारे जीला पर सदस जाते थे याद मुकिया जी लोग बैटे हैं आप जाते थे तो कहा जाता था कि चालिस साल का उमर होगा तब दिया जाएगा और उसमें भी निश्चित नहीं था कि मिलेगा कि नहीं बीपीयल वाले को प्रात्मिक्ता दिया जाएगा किस्मत ने जब मार मारा था तो ये नहीं पूछा था कि बेहन तुम बीपीयल हो या नहीं हो जब किसी का अपना एक्सिडेंट में मारा गया तो उसके हालत को देखकर नहीं मारा था या वैभब सिन्ना जी बैटे हैं आप सब बैठे हैं कितने लोगों के लिए लेके जाते थे परखंडों में धरना देते थे उपाय कारजाले में चक्कर लगाते थे किसी ने नहीं सुना और सरजन पैंसन आया 22 लाग से जैदा लोगों को एक साथ पैंसन देने का काम इस महागडवंदन की सरकार ने किया आप ने किया इसका मतलब इस निर्ने के पहले 22 लाख लोग इस राज के सभी परखंडों में Football कारजाले में मंत्री जी के दभतरओं में मुक्क मंत्री जी के कारजाले में चक्कर लगा रहे थे एक निर्ने ने 22 लाख लोगों के चेहरे पर सुकून देने का काम किया सरकार यहीं नहीं रुकी फिर हेमन सोरेंसाब महराबादी सहत यहां से गैनांस किये कि पचास साल से उपर महिलाओं को भी हम सर्वजन पैंसन में सामिल करेंगे और SZST कटोगरीज में पुर्शों को भी देंगे यह भी योजना 18 लाख लाभुकों के चेहरे पर सुकून लेकर आई और अब चमपईदा ने जब एलान कर दिया कि हम 25 साल से उपर अपनी बैने को बेटियों को भी सब को पैंसन देने का काम करेंगे तो 40 लाख नए लाभुक अगले मैने इसमें जुडेंगे बोलिये किसके घर में इस फैसले का लाभ नहीं पहुंचेगा सबके घर में पहुंचेगा हर घर में पहुंचेगा और उसके साथ इतना हीने इनने ये भी एनौन्स किया कि 200 उनिट बिजली फिरी देंगे किस घर को इस फैसले का लाब नहीं पहुँचेगा चाया आपके घर में मीटर हो तो भी मीटर नहीं हो तो भी लेकिन इससे भी बड़ी बात जो पिछले दिन उन्हें नहीं कहा था कि बकाए बिजली बिल माफ करेंगा सभाविक है जो गरीब है उनको पता भी नहीं कि उनको 40,000 बिजली के बकाए हैं उनका कनेक्शन कटा हुआ है उनको ये भी नहीं मालूम कि हम जो बिजली जला रहे हैं ये कानूनी है या गैर कानूनी है कुछ पता नहीं और बिभाग का डंडा जलता है तो कभी-कभी गरीबों पर F.I.R. भी हो जाता है और उनको 200 यूनिट बिजली का लाफ तभी मिलेगा जब पिछले बकाए जिस पर चक्रवर्दी भी आज बनता है वो माफ होगा नहीं तो उन्हें पता ही नहीं चलता कि माफ है या नहीं है यह सच है कि आज के दिन में जो भी बिजली जला रहा है गरामी निराके में सहरी इलाके में 200 यूनिट तक वो F.I.R. का लाब ले रहा है अर इसमें लाख हो 30 लाख से जादा लाबुग लाब ले रहे है पता नहीं जुवान पे बात आती है या नहीं लेकिन ये सरकार तो काम कर रही है ये सरकार सब के लिए कर रही है कोई भेदभाव नहीं कर रही हमारे रेता ने कहा था कि दो लाग तक करजा माप करेंगे हमने निर्न ले लिया है कोरोना से पहले जब विसम परिस्तिती था उस समय भी हमने मूह नहीं मोडा किसानों से और तब पचास हजार तक के स्टेंडिंग लॉन माप किये थे और अब दो लाग तक के स्टेंडिंग लॉन और NPA उसका भी माफी का मान्य मकमंतर जी के निर्देश पर निर्ने हमने ले लिया है काज जी कवाय चालू है ये सारे फैसले आम आदमी को सुकून देते हैं आम आदमी के जीवन में बदलाव लाता है मान्य मकमंतर जी यहां जो आज लगभग 400 कड़ोर रुप्यों का सिला न्यास उद्गाटन परिसंपत्ती बित्रन और एक दो नहीं कई तो आए हैं कई घर में 23,000 लाबुकों को सीधे फायदा पहुँचाने का यह आज का कार्चक्रम है जो मान्य मकमंतर जी के निर्देश पर हुआ है मैं जीला परसासन, पुलिस माकमा, यहां के मिडिया मत दो और यहां के आवाम को भी धन्यवाद देना चाहँगो विसेश कर यहां की जन समस्याओं को लेकर बैन पुर्णमा निरस सिंगी हमेशा हमारे मंतराले में हो, सीम साहब के चेम्मर में हो, हर समय चिंतित रहती है अभी मंच पर बैटे थे, आरेसपी कॉलेज की बात सीम सर से कर रहे थे मतलब आबू, किसानों के परती, यहां के लोगों के परती हमेशा सम्मेधन सील रहते हैं और इनके कोश्चन बिधान सवा में कैबिनेट करने को मजबूर करती है वो जन्ता से जुड़ा हुआ कोश्चन होता है आज बच्चों के लिए सावित्री बैफूले की सोरी सम्रदी योजना उनको इस प्रैपंड हो, छाथ विर्थी हो, तीन गुना करके देने की योजना गुरु जी क्रेडिट काड योजना जिसमें चार लाग तक कोई ब्याज नहीं पंद्रा लाग तक मामली ब्याज पर उनके भी सपने को साकार करने का उसर इस सरकार कहती हासिक निर्न है, आने वाले दिनों में मान्य मुक्क मंत्री जी के जहन में और भी कई राज हैं जो ये खुद अपने मुखारविन से आपको सौगात देने जा रहे हैं मैं पुना पूरे धनवाद की जनता का बिनोत बिहारी महतों जी की धर्ती का नमन करता हूँ और आपको नंदन वंदन अविनंदन करता हूँ जोहार जय हिन जय जहारखन जय धनवाद